तेरी भुवा का बगीचा है क्या चो चला आया यहां पर हवा खाने आदी पुरुष का यह एक डायलोग है और अब लोग जो मनोज मुंतशिर है उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर का रमायन के किस वर्जन में इसने पढ़ लिया कि ऐसा कहीं सनुमात किया गया है ऐसा कहीं बोल गया है एक और डायलोग है यहां पर हमने सबको एक एक करके लगाया है यहां पर देखिए क्या बोला गया है कि कपड़ा तेरे बाप का तेल तेरे बाप का जलेगे भी तेरे बाप की अब यह कौन कहता है हनुमान जी कहते हैं और यह कहते किस से हैं तो मनोज मुंतशिर से क और पर आदिप पुरुष में भगवान राम भगवान हनुमान के जो करेक्टर है उसके साथ इस सनुमाद को जोड़ दिया सोशल मीडिया पर लोग बहुत कुछ लिख रहे हैं आगे हम भी इस पर चर्चा करेंगे कि हिंदुतों के नाम पर राष्टोवाद के नाम पर खूब डंका पिटने वाला आदमी मनोज मुंतशीर जब डायलोग लिखता है भगवान प्रभु का प्रभु राम का प्रभु हनुमान का तब वो बाप बुवा इन तमाम चीजों को कैसे लिख देता है और कहा पर इसमें पढ़ा था कि रमायन में इस परकार के सनवादों का जिक्र है आगे सब पर बातचीत करेंगे लेकिन उससे पहले हमारा परिचा है अब नमस्कार सुईकार कीजिए मेरा नाम मोहित कुमार सिंग है और आप जनता जंक्षन देख रहे हैं सोशल मीडिया पर एक मिम बड़ा वारल है मिम में डालोग बोला जाता है कि मेरा नाम है बुला रहता हूं खुला अब इसके आगे पूरा का पूरा कैसारा डालोग है हम पूरा नहीं पढ़ते हैं लेकिन इस डालोग को जिसने लिखा है मनोज मुंतशिर का सायद वो आदम गुरू होगा अब इसका डालोग सुनियादी पूरुष में क्या होता है जो मनोज मुंतशिर है जो कथित तोर पर सबसे बड़े राष्टवादी हिंदुत्वादी है वो लिखते हैं इसमें डालोग की तेरी भुवा का बगीचा है क्या जो हवा खाने चला आया अब आप सूचिए कि रामचरित मानस में या रमायन के कौन से भाषा में इस परकार के सनवात का जिक्र है किसी ने पढ़ा हो तो बता दे या मनोज मुंतशिर ने पढ़ा हो देखा हो तो आकर बता दे किताब दिखा दे कि फलनवा भासा में इस परकार का डालोग लिखा गया था त कई परकार के सवाल है सबसे पहली बात कहीं जा रही है कि माता सीता और भगवान राम का वनवास कोई रोमांस के लिए नहीं था बलकि वो त्याग था वो त्याग का प्रमान था वो त्याग का सबसे बड़ा उधारन था लेकिन यहाँ पर इस फिल्म में उसको रोमांस दिखाया गया कि भगवान राम और माता सीता जंगल में बनवास के दोरान रोमांस करना है अब इसके आगे का जब हनुमान वहाँ पर लंका में जाते हैं तो इस डेलोग को बोलते हैं कि कपड़ा तेरे बाप का तेल तेरे बाप का जलेगी भी तेरे बाप की अब यहाँ पर रावन क्या कहता है जो हमारी बेहनों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे अब यह सब सुनने मनोज मुंतशिर गया थे जिसका जिक्र आज तक किसी ग्रंथ में नहीं है रामचरीत मानस में नहीं है जिस सनवात का जिक्र उसको भी मनोज मुंतशिर ने सुन लिया और लिख दिया है अब इधर देखिए यहाँ पर रावन कहता है कि मेरे एक सपोले ने तुमारे सेस नाक को लंबा कर दिया अभी तो पुरा पिटारा भड़ा पड़ा है मानो वो रावन नहीं है वो कोई मॉडर्न फिल्म का सुपर हीरो टाइप का बिलन है अब एक और डैलोग हमको याद आता है कि लंबू ने मुद तुझे लंबा कर दिया माचिस की तीली को खंबा कर दिया अब हाथ जोड़कर मनन मुंतशिर को इस डैलोग को जिसने लिखा था उसके चरणों में पड़कर उनसे आशिरबाद लेना चाहिए कि उनके आशिरबाद से ही उन्होंने भी कुछ सिखा है और आदी पुरुष में भगवान राम के भगवान हनुमान के क्यरक्टर के साथ उन्होंने ऐसा ऐसा सनवाद लिखा है फिलाल एक और यहाँ पर हम पड़कर चुना देते हैं कि आप अपने काल के लिए कालीन भिछा रहे हैं जो हमारी बहलों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे और यहाँ पर तमाम तस्बीरों को देखिए यह रावन है आदी पुरुष का यहाँ पर देखिए इधर राम लक्षमन माता सीता और हनुमान लक्षमन को कहा गया है कि उस वक्त पर लक्षमन जो थे वो इस्टालिस दाढ़ी रखा करते थे एकदम इस्टाल में उसको रखते थे ऐसा दिखाया गया है जो रावन है उसके बारे में लोग सोशल मेडिया पर परत्किरिया दे रहे कि उस वक्त पर भी रावन के समय में हेयर जेल होता था रावन जेल लगा कर अपना बाल उठा लेता था और एकदम कूल डूड बनके चारो तरब घुमता रहता था अर यह आदी पूरुषकी एक आप कहिए कि हम आपने हमने आपको बताया कि कैसे फिल्म लगेगी जब आप सिनेमा हॉल में देखेंगे डायलोग सुनकर आपको लोगेगा कि कोई छिछोरा पन हो रहा है मतलब कि बुवा के बगीचे में हवा खाने आ गया इस टाइप का डायलोग मनोज मुंतशिर में लिग कर दिया है बाकी अब मनोज मुंतशिर सुकला से लोग सवाल पूछ रहे हैं जब आप क्या दे पाते हैं तथा कथीत खुद से उन्हों ने अपने आपको जो घोशित कर रखा है प्रखर हिंदुत वादी प्रखर राष्ट वादी तो जब आप क्या देते हैं या देखना मौत पूर्ण होगा आपकी परत्करिया क्या है कमेंट वोक्स में लिकर बता दिएगा आगे कुछ और जानकारी अपडेट आएगा तो आप तक पहुंचाएंगे आप तमाम खबरों के लिए जनता से साथ बने रहीएगा वीडियों ही पर सब्सक्राइब करते हैं कैमेरे क्शेबिशाल खड़े हैं और मैं मोईक कमार सींग बहुत दो धन्यवाद दो